studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज सुबह से सोशल मीडिया से लेकर हर जगह एक स्पीच काफी ज्यादा वायरल हो रही है और ये जो स्पीच है वो दिया गया है एक Kashmiri journalist और एक्टिविस्ट जिनका नाम है याना मीर, इनके द्वारा। और इन्होंने बेसिकली प्रहार किया है Malala Yousafzai को लेकर। I am sure कि आप सभी ने मलाला के बारे में सुना होगा, आप जानते होंगे। बेसिकली क्या है कि मलाला के साथ जिस तरह से ट्रीटमेंट किया गया था उनके, उनको पाकिस्तान के अंदर, तो इस समय जो वो यूके में रह रही हैं तो उन-, कहीं ना कहीं उनको अपने पाकिस्तान को लेकर फिक्र होनी चाहिए थी। पाकिस्तान में जिस तरह से आतंकवाद फैल रहा है उसको लेकर बोलना चाहिए था। लेकिन कई बार अगर आप देखोगे तो मलाला यहां पर भारत को इसके अंदर घसीट देती हैं। यहां पर भारत के अंदर जो Kashmir है उनके ऊपर प्रहार करने की कोशिश करती हैं, कहती हैं कि म-, अ, Kashmir में जो लोग हैं उनके साथ अत्याचार हो रहा है। और इसी को पलटवार करते हुए यहां पर जो याना मीर हैं, जो जर्नलिस्ट हैं Kashmir से, उन्होंने यूके के Parliament के बिल्डिंग में, देखो यूके में जो हाउसेज हैं मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूं, यूके की जो Parliament बिल्डिंग है उसमें एक इवेंट हो रहा था, मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। वहां पर उन्होंने स्पीच दिया और कहा I am not a Malala, क्योंकि मैं अपने देश में अपने आप को सुरक्षित महसूस करती हूं। क्योंकि आप सबको पता है मलाला यूके में रहती हैं, वो खुद पाकिस्तान में जाकर नहीं रह सकती, उनके खुद के उनको उनके जीवन के ऊपर खतरा है एक तरह से। ये आप देख पाओगे यहां पर, I am not Malala and safe in my India, Kashmiri Yana Mir counters fabricated stories of operation in UK Parliament. तो इसके बारे में हम डिटेल से जानेंगे कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है, यहां पर उनके द्वारा क्या बोला गया है, ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट को समझेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, आप में से जो भी लोग UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, हमारा जो अगला वाला फाउंडेशन बैच है वो 26 February से स्टार्ट हो रहा है। इस बैच के अंदर आपको पूरी तैयारी कराई जाती है UPSC की। लेकिन अगर आप स्पेसिफिकली जो इस बार का प्रीलिम्स हो रहा है उसको क्रैक करना चाहते हैं तो हमारा एसआईपी प्लस वाला ले सकते हैं, क्योंकि आज से ही इसका बैच स्टार्ट हो रहा है। अवेल करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है कोड ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखो मैं आपको बता दूं, अगर आप लंदन में देखोगे तो यहां पर एक बिल्डिंग है, ये जो आप देख पा रहे हो, इसका नाम है पैलेस ऑफ वेस्टमिनिस्टर। ये बेसिकली आप कह सकते हैं Parliament जो है यूके की Parliament, जिसमें दो हाउसेज होते हैं, एक हो गया हाउस ऑफ लॉर्ड्स और दूसरा है हाउस ऑफ कॉमन। ये दोनों जो हाउसेज हैं वो आपको इस बिल्डिंग में दिखाई देंगे। तो वहां पर क्या है कि इस बिल्डिंग के अंदर एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया था जिसका नाम है संकल्प दिवस। और उसी के दौरान, इस इवेंट के दौरान जो Kashmiri journalist और एक्टिविस्ट हैं याना मीर, उन्होंने एक बहुत पावरफुल स्टेटमेंट दिया, एक स्पीच दिया है और साथ ही साथ पाकिस्तान का जो प्रोपेगेंडा है भारत के खिलाफ उसको एक तरह से रद्द किया है। यहां पर उन्होंने कहा है कि हम भारत के अंदर, Kashmir के अंदर अपने आप को सेफ महसूस करते हैं क्योंकि हमारे पास Freedom है। और साथ ही साथ कहा है कि Kashmir is integral part of India. यहां पर उन्होंने अपने एड्रेस में एक तरह से Malala Yousafzai को प्रहार करते हुए कहा कि I am not a Malala. और ये कंपैरिजन देखिए बहुत ज्यादा वैलिड है, क्योंकि अगर आप देखोगे Malala Yousafzai वो अपने देश में इस समय नहीं है, क्योंकि उनको अपना देश छोड़कर भागना पड़ा, क्योंकि उनके अपने देश के अंदर आतंकवाद बहुत तेजी से फैल चुका था, अभी भी फैल रहा है तेजी से। यहां पर उन्होंने कहा I am not a Malala Yousafzai because I am free and safe in my country India, in my homeland Kashmir which is part of India. वो उन्होंने अपने स्पीच के दौरान कहा है। देखिए यहां पर Malala Yousafzai को लेकर और भी कई सारी चीजें बोली। सबसे पहला उन्होंने कहा कि I will never be a Malala Yousafzai, मैं कभी मलाला बनना ही नहीं चाहूंगी, but I object the object to Malala for defaming my country. उन्होंने कहा कि कैसे Malala Yousafzai भारत को डिफेम करने की कोशिश करती हैं, ऐसा मैं अपने देश के साथ नहीं कर सकती। My progressive homeland by calling it oppressed, मैं ऐसा नहीं करूंगी। क्योंकि यहां पर अगर आप देखोगे, मैं आपको कुछ दिखाता भी हूं, आपको याद होगा 2019 में भारत ने एक बड़ा कदम लिया था फिफ्थ ऑफ अगस्त को आर्टिकल 370 एब्रोगेट करके। उसके जस्ट बाद अगर आप देखिए यहां पर 14 सितंबर 2019 का ये ट्वीट है, लगभग एक महीने के बाद आप कह सकते हैं। इसमें देखिए Malala Yousafzai क्या कह रही हैं, एक एक शब्द को देखिएगा। In the last week I have spend time speaking with people living and working in Kashmir. मतलब कि उनका कहना था कि Kashmir में जो जर्नलिस्ट रह रहे हैं, ह्यूमन राइट्स लॉयर्स रह रहे हैं, स्टूडेंट्स रह रहे हैं, मैंने उनके साथ बातचीत की है। I wanted to hear directly from girls living in Kashmir right now. And यहां पर उनका कहना था कि Kashmir को किस तरह से पूरे दुनिया से कट ऑफ कर दिया गया है और वहां पर जो लोग हैं उनकी, उनके वॉइसेस को रिजेक्ट किया जा रहा है। और उसके बाद अपने ट्वीट के अंदर उन्होंने कई लोगों का जो स्टेटमेंट है उसको यहां पर लिखा और अल्टीमेटली अपने लास्ट ट्वीट में देखिए उन्होंने क्या लिखा है, I am deeply concerned about reports of 4000 people, जिसमें चिल्ड्रन शामिल हैं, जिसमें महिलाएं शामिल हैं, अ, उनके साथ एक तरह से अत्याचार करने की कोशिश हो रही है, उनको जेल में बंद कर दिया गया है, अरेस्ट कर दिया गया है, वो स्कूल नहीं जा सकते बच्चे, 40 दिनों से वो स्कूल नहीं जा रहे हैं, about girls who are afraid to leave their homes. तो ये सारे इल्जाम Malala Yousafzai ने लगाए थे भारत के ऊपर और इस तरह के कई बार स्टेटमेंट उनका आया है भारत को प्रहार करते हुए। देखिए हम सबको पता है कि जो आर्टिकल 370 एब्रोगेट हुआ था वो एक टेम्परेरी पीरियड के लिए, आपको पता है कि कुछ समय के लिए थोड़ा बहुत कष्ट झेलना पड़ सकता है। I am sure आपको पता ही होगा कि सिक्योरिटी के कंसर्न्स को ध्यान में रखते हुए यहां पर काफी इंपॉर्टेंट था कि Kashmir को सिक्योर रखा जाए और इसलिए थोड़ी बहुत परेशानी उस समय आई। लेकिन आज के डेट में अगर आप देखोगे सिचुएशन बहुत डिफरेंट हो चुकी है। पहले 2019 के पहले किस तरह से चीजें होती थी Kashmir में और आज किस तरह से हो रहा है, उसमें आपको जमीन आसमान का अंतर देखने को मिलेगा। तो कहीं ना कहीं ये सारी चीजों जो लगातार Malala Yousafzai के द्वारा कही जाती हैं उसी को ऑब्जेक्ट किया है याना मीर के द्वारा। I object to all such tool kit members from social media. Basically उनका कहना था कि इंटरनेशनल मीडिया में या फिर सोशल मीडिया में कई बार भारत में जो Kashmir है उसको डिफेम करने की कोशिश की जाती है। ऐसे ऐसे मनगढ़ंत स्टोरीज को लाया जाता है ताकि दुनिया में एक अलग इमेज क्रिएट किया जा सके भारत के Kashmir का। और इसीलिए उन्होंने कहा है, I urge you to stop polarising Indians on the grounds of religion, we won't allow you to break us. उनका कहना था बेसिकली ये जो संकल्प दिवस हो रहा था, ये भी मैं आपको आगे बताऊंगा ये है क्या संकल्प दिवस, लेकिन उन्होंने कहा कि कई सारे ऐसे परपेट्रेटर्स हैं जो यूके के अंदर रह के अपने रूम में, यूके के अंदर अपने रूम में रहकर भाषण देते हैं और, और भारत के खिलाफ बोलते हैं। ऐसा हम बिल्कुल भी अलाउ नहीं करेंगे। हम, हम हमारे देश के अंदर Safety है, सुरक्षा है, Freedom है। Thousands of Kashmiri mothers have already lost their sons because of terrorism. Stop coming after us, let my Kashmiri community live in peace. ऐसा उन्होंने कहा और लास्ट में कहा thank you and जय हिंद। तो बेसिकली ये जो उनका पूरा स्पीच था ना, उसको काफी ज्यादा लोग देख रहे हैं, उसको समझ रहे हैं सोशल मीडिया से लेकर हर जगह। और जाने से पहले उन्होंने एक और चीज कहा था, इंडियन आर्मी को भी प्रेस किया था कि इंडियन आर्मी एक जिस तरह से प्रोफेशनल वे में वहां पर लोगों को डी रेडिकलाइज कर रही है, क्योंकि हम सबको पता है कि किस तरीके से पाकिस्तानी सपोर्ट के माध्यम से वहां पर जो यूथ हैं, कई लोग हैं, उनको रेडिकलाइज करने की कोशिश की जाती है, टेररिज्म में धकेलने की कोशिश की जाती है। और यही सबसे बड़ा चैलेंज होता है हमारे अथॉरिटीज के लिए, इंडियन आर्मी के लिए, कि कैसे हम उनको डी रेडिकलाइज करें और यूथ को डेवलपमेंट की तरफ ले जाएं। तो इसी को लेकर उन्होंने यहां पर इंडियन आर्मी को भी प्रेस किया। और साथ ही साथ मैं आपको यह भी बता दूं, जब ये पूरा इवेंट हो रहा था तो याना मीर को यहां पर एक अवार्ड भी दिया गया, that is diversity ambassador award. Basically जिस तरीके से वो जम्मू Kashmir की डाइवर्सिटी को प्रमोट कर रही हैं दुनिया में, उसको लेकर उनको ये पूरा जो अवार्ड है वो दिया गया और खुद इसके बारे में याना मीर ने अपने ट्वीट के माध्यम से बताया। खैर, अब हम आते हैं कि ये जो संकल्प दिवस इवेंट था ये था क्या। देखो, इस इवेंट के अंदर सौ से ज्यादा डिग्नेटरीज बताए जा रहे हैं कि वो प्रेजेंट थे। और देखिए कौन-कौन थे इसके अंदर, यूके के Parliament के जो मेंबर्स हैं, जो वेल स्टैब्लिश मेंबर्स हैं वो इसके अंदर थे, कम्युनिटी के लीडर्स वहां पर थे, यहाँ पर जो भारत का स्टैंड है इन, अ, Kashmir को लेकर, उसको एक तरह से रिप्रेजेंट करने की कोशिश की जा रही थी इस इवेंट में। और साथ ही साथ इसके अंदर यह भी चीज हाईलाइट किया गया कि कहीं ना कहीं भारत को इस समय अब कोशिश करनी चाहिए कि यहां पर जिस तरह से ऑपरेशन हो रहा है पीओके के अंदर, पीओके में स्पेशली देखो ये वाला जो पूरा एरिया आप सबको पता ही है कि ये हमारा जम्मू Kashmir हो गया, ऊपर Kashmir वाला हिस्सा, नीचे जम्मू, और ये वाला लद्दाख वाला पूरा एरिया। और लद्दाख क्योंकि आपको पता ही है कि यहाँ पर जो पीओके है वो इस समय पाकिस्तान के अंडर में है, तो ये पूरा एक तरह से लद्दाख वाला एरिया आ जाता है, अक्साई चीन से लेकर पूरा। लेकिन यहां पर जैसे आप देख सकते हो, ये पीओके की बात करें जिसको पाकिस्तान आजाद Kashmir कहता है, यहां पर अगर आप देखोगे तो ये मुजफ्फराबाद वाला एरिया हो गया। फिर नीचे अगर आप आओगे तो यहां पर मीरपुर हो गया, तो मीरपुर, मुजफ्फराबाद या फिर गिलगित बल्तिस्तान वाला पूरा एरिया, ये सब हमें लेने की कोशिश करनी चाहिए, ऐसा इस पूरे इवेंट के अंदर दिखाया गया है, क्योंकि वहां पर लोगों के साथ ऑपरेशन हो रहा है, अत्याचार हो रहा है, ऐसा इस इवेंट में बोला गया। और इस इवेंट को ऑर्गेनाइज कौन किया था? ये किया गया था by basically Jammu and Kashmir study centre UK के द्वारा। और इसका मेन एम यही था कि यहां पर जो एक कॉम्प्रिहेंसिव ओवरव्यू होता है जम्मू Kashmir के पूरे रीजन का, सोशो कल्चरल पॉलिटिकल लैंडस्केप का, उसको दुनिया के सामने लाया जाए। साथ ही साथ यहां पर जो डाइवर्स नेचर है जम्मू Kashmir का, उसको एम्फसाइज किया जाए दुनिया के सामने, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए ये क्या होता है ना कि अगर आप देखोगे तो पाकिस्तान लंबे समय तक यहां पर अपना कम्युनिकेशन स्ट्रैटेजी के तहत उसने भारत को बदनाम करने की कोशिश की है, Kashmir को एक तरह से बदनाम करने की कोशिश की है। तो इसलिए जरूरी हो जाता है कि इस तरह के काउंटर नैरेटिव भी हम यहां पर रखें कि जो पाकिस्तान नैरेटिव बना रहा है वो सही नहीं है, बिल्कुल भी सही नहीं है। पाकिस्तान में आज के डेट में क्या हालत है, वहां की डेवलपमेंट क्या हो रही है, और आ, आज के डेट में आप कंपेयर करिए भारत के जम्मू Kashmir में क्या हो रहा है। इनफैक्ट अभी रिसेंटली मैंने देख रहा था, वहां पर एक खबर आई थी कि जितना एक पैकेज, बेल आउट पैकेज मिला है पाकिस्तान को तीन बिलियन डॉलर का, उससे कहीं ज्यादा, मतलब 14-15 बिलियन डॉलर का पैकेज तो अकेले भारत ने अलॉट किया है अपने बजट में जम्मू Kashmir के लिए। तो आप समझ सकते हो कि कितना ज्यादा यहां पर डिफरेंस है। लेकिन फिर भी पाकिस्तान जो है अलग-अलग कम्युनिकेशन के माध्यम से भारत को बदनाम करने की कोशिश करता है और इसलिए काफी इंपॉर्टेंट था। और इसीलिए याना मीर का ये जो शब्द है, ये जो पूरा स्पीच है, वो काफी लोग इसको देख रहे हैं और इसको समझने की कोशिश कर रहे हैं और इसीलिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। खैर, जाने से पहले मैं आपको एक और चीज यहां पर बता दूं कि मलाला के साथ क्या हुआ था। मलाला इस समय यूके में क्यों रहती है, अगर आपको याद हो 2012 में नाइन्थ ऑफ अक्टूबर को जब वो एग्जाम देकर, क्योंकि वो उस समय स्कूल में थी, जब वो एग्जाम देकर स्वात डिस्ट्रिक्ट में, देखो यहां पर अगर आप देखोगे पाकिस्तान के मैप में, ये खैबर पख्तूनख्वा वाला पूरा जो प्रोविंस है, यहीं पर आपको मिलेगा स्वात डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, ये जो मैं मार्क कर रहा हूं, ठीक है, वहां पर स्वात डिस्ट्रिक्ट में वो बस से जा रही थी। उसी समय क्या होता है कि तालिबान के लोग जो है बंदूक के साथ पहुंच जाते हैं और तीन लड़की को गोली मारते हैं, जिसमें से एक थी Malala Yousafzai, और Malala Yousafzai के सिर पर, हेड में गोली मारी गई थी, स्ट्रक किया गया था। और तुरंत फिर वहां से उनको रावलपिंडी इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी ले जाया गया। जब उनकी सिचुएशन थोड़ा बेहतर हुआ, फिर उनको यूके के अंदर जो क्वीन एलिजाबेथ हॉस्पिटल है बर्मिंघम में, वहां पर शिफ्ट कर दिया गया था। लेकिन तालिबान ने एक और चीज फिर कहा था कि अगर वो पाकिस्तान वापस आती हैं तो फिर से हम कोशिश करेंगे उनको मारने की। तो आप समझ रहे हो कि पाकिस्तान में जिस तरह की हालत है, क्योंकि जो इंसिडेंट उस समय हुआ था पूरी दुनिया काफी ज्यादा अचंभित हो गई थी कि कैसे तालिबान ये कर सकता है। और देखो, इनफैक्ट उस समय मुझे भी काफी होप था कि वो पाकिस्तान की जो सिचुएशन है वो पूरे दुनिया के सामने लाने की कोशिश करेंगी, लेकिन उल्टा क्या हो रहा है कि वो इनडायरेक्टली भारत के ऊपर प्रहार करने की जो कोशिश कर रही हैं वो बिल्कुल भी सही नहीं है। तो यही पूरा वीडियो था दोस्तों, I hope आपको समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन यहां पर शिमला एग्रीमेंट के बारे में क्वेश्चन है जो भारत और पाकिस्तान के बीच में साइन हुआ था। दो स्टेटमेंट आपको बताना है कौन सा करेक्ट है। इसका सही उत्तर आप सभी को पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप upsc की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।